Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Namibia women T twenty three series की, जो कि मैच होने वाला है यहाँ से Namibia women versus Zimbabwe women के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। PITCH REPORT देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम, हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ यहाँ से M C L T twenty cover की जाएगी, इसके साथ साथ यहाँ से E C S T ten cover की जाएंगी, इसके साथ साथ यहाँ से आज से शारजा रमजान टी टेन शुरू हो रहा है, इसके मैचेस के भी वीडियोस आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो सारे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं, तो यूट्यूब चैनल को सबसे, सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यहाँ से टेलीग्राम से जुड़ सकते हो, क्योंकि हमारी फाइनल टीम और अपडेट वहाँ पर मिलने वाली है। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी लिंक अटैच कर दिया है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाके आप सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना। यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को आप लाइक और शेयर भी कर सकते हो। बात करें इस मैच की तो ये मैच, अ, शाम को छः बजे Wanderers cricket ground Windhoek Namibia में खेला जाएगा। PITCH REPORT की बात करो तो यहाँ से न्यूट्रल और बैलेंस रहने वाली है। बैट्समैन सपोर्टेड पिच है, लेकिन वुमन मैचेस ज़्यादा स्कोर होंगे नहीं। यहाँ से एक सौ बीस रन के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। इवन अगर यहाँ से जिम्बाब्वे वुमेन्स पहले बैटिंग कर सक करती है तो यहाँ से एक सौ बीस के प्लस भी स्कोर आराम से जा सकता है। इवन एक सौ पचास तक भी बन सकता है। अगर एक आधी प्लेयर्स, मैं आपको आगे नाम बता दूँ, अगर एक दो प्लेयर्स अगर खेल जाती है तो यहाँ से एक सौ पचास के प्लस भी स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। इन दोनों ही टीम की बात करो तो ऐसे जिम्बाब्वे थोड़ी सी हाई है यहाँ से, यानी कि जिम्बाब्वे के जीतने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा है, क्योंकि अभी रिसेंटली आईसीसी क्वालिफायर मैचेस जब हुई थी तब वहाँ पर फाइनल में जीत के आ रहे हैं यहाँ से जिम्बाब्वे। और पिछली पांच मैचेस की बात करो तो यहाँ से जिम्बाब्वे नामीबिया पे भारी पड़ी हुई है, यानी कि पिछली पांच मैच जिम्बाब्वे जीत के आ रहे हैं नामीबिया के सामने। तो जीतने के चांसेस जिम्बाब्वे के थोड़े से हाई है। बाकी बात करते हैं ऐसे नामीबिया वुमेन्स की, तो यहाँ से एड्री वन डर मर्व और यहाँ से शून विटमैन दोनों ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। दोनों ही के ओवरऑल रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे हैं। देखो ओपनिंग की बात करो तो यहाँ से एंड्री वन डर मर्व हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं, क्योंकि अगर बैट्समैन से इस टीम से अगर की बात करो, इस टीम से अगर कोई स्कोर करेगा तो यहाँ से एंड्री वान डेर मर्व ही हाईएस्ट स्कोर करता हुआ नजर आ सकते हैं। काफ़ी अच्छी प्लेयर्स है, यहाँ से ब-, बड़े स्कोर कभी भी कर सकती है। तो नामीबिया वुमेन्स की तरफ से बैट्समैन की तरफ से यहाँ से एंडी वान डेर मर्व हमारी टीम के अंदर रहने वाले हो। ज़्यादातर पब्लिक उनको लेके भी जाने वाली, बहुत ज़्यादा सिलेक्शन है और लेना भी पड़ेगा क्योंकि बहुत ही अच्छे अंश है, उनके रिकॉर्ड्स भी है। शोन वेटमैन की बात करें तो उनतीस मैच के अंदर चार सौ तैंतीस रन है, करीबन उन्नीस की एवरेज से यहाँ से चौदह विकेट भी निकाले हुए थे। यहाँ से बैटिंग से बॉलिंग से दोनों ही से यहाँ से परफॉर्मेंस देती हुई नजर आ सकती है। राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ यहाँ से राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवाएंगी, तो ऐसे विटमैन हमारे लिए एक अच्छी पिक है, इनको लेके जाएंगे। अ, यास्मीन खान की बात करो तो वन डाउन खेलेगी और बैटिंग के रिकॉर्ड्स की बात करो तो यहाँ से करीबन बाईस के एवरेज है। तो देखो, इनका जो टॉप ऑर्डर है ना, नामीबिया का, ये टॉप ऑर्डर ये चार चारों प्लेयर ये जो भी स्कोर करेंगे तो ये चारों प्लेयर्स में से ही करेंगे, बाकी नीचे इतने कोई खास प्लेयर नहीं है। तो आप हो सके तो ये चारों प्लेयर्स को अपनी टीम के अंदर जगह बना सकते हो। और वैसे भी नामीबिया की तरफ से हमको चार प्लेयर्स ही लेने क्योंकि जिम्बाब्वे थोड़ी हाई होने वाली है तो हमको जिम्बाब्वे के प्लेयर्स थोड़े से, लेकिन यहाँ से एडवांटेज मिलने वाला है नामीबिया को क्योंकि उसका होम ग्राउंड है और उसका एडवांटेज मिल सकता है। तो यहाँ से ये भी अच्छी खासी टक्कर दे सकती है। तो ये पहले तो ये चारों ही प्लेयर्स इंपॉर्टेंट। यहाँ से ये प्लेयर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट। देखो इनका ज़्यादातर सिलेक्शन नहीं है, बहुत ही कम सिलेक्शन है, लेकिन आप देख सकते हो करीबन इक्कीस की एवरेज है यहाँ से। सड़तीस मैच के अंदर चार सौ बानवे यानी कि चार हज़ार सॉरी चार सौ यानी फोर नाइन्टी टू रन है और यहाँ से चौंतीस विकेट निकाले हुए। तो बैटिंग से बॉलिंग से ऑलराउंडर परफॉर्मेंस दे सकती है। ऐसे काइलिन ग्रीन हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। ये आपके लिए पंट प्लेयर साबित हो सकते हैं क्योंकि बहुत ही कम सिलेक्शन है। ये हम लोग लास्ट में जब टीम बनाएंगे तब मैं आपको इनके बारे में बता दूंगा। तो ये प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे। चारों प्लेयर्स में बात करूँ तो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। वल्का माविटा ने तीस मैच के अंदर नौ की एवरेज से एक सौ पचपन रन किए और बाईस विकेट निकाले। तो थोड़े से डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं आपके लिए। ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना हो तो कर सकते हो। बात करते हैं ऐसे अरास्टा डायग्रेट और ऊपर से खेल सकते हैं, लेकिन बैटिंग से इतने कोई खास रिकॉर्ड्स नहीं है, तो इनको आप ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। स्मॉल लीग के लिए काफ़ी रिस्की प्लेयर है। यहाँ से एडिल वान जिल को लेने का कोई मतलब नहीं बनता, इनको आप ले सकते हो। एनिन वान जिल को ले सकते हो। छब्बीस मैच के अंदर उन्नीस विकेट निकाले हुए, टीम की कैप्टनशिप करवा रही है। यहाँ से बहुत ही इनके ऊपर दारोमदार रहने वाले हैं ऐसे एरिन वान जिन के ऊपर, तो आप इनको आप डिफरेंशियल पिक पर ट्राई कर सकते हो क्योंकि टीम की कैप्टनशिप करवा रही है, एक जिम्मेदारी नॉक खेल, जिम्मेदारी भरी नॉक खेल सकती है। सिल्विया सिंहपो की बात करें तो विकेट कीपिंग भी करवा लेती है, यहाँ से बैटिंग भी करवा लेती है और यहाँ से बॉलिंग भी करवा लेती है, लेकिन ज़्यादातर आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आएगी। I think शायद दो या तीन ओवर्स तो कम से कम डालनी चाहिए। छत्तीस मैच के अंदर सड़तीस विकेट है। I think शायद हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स भी करनी चाहिए। यहाँ से हर एक मैच के अंदर एक आधी विकेट लेती हुई नजर आ सकती है। मेजरली गोरासिस की बात करो तो इतने कुछ खास रिकॉर्ड्स नहीं, तो इनको आप ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करिएगा। विक्टोरिया हमुनिया हमुनियला को लेना हो तो ले सकते हो, ये थोड़ी सी डिफरेंशियल पिक आपके लिए बन सकती है। तेईस मैचेस के लिए जिसमें से बीस विकेट निकाल चुके हैं। राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ यहाँ से ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी करवा लेती है। बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, लेकिन इतना कोई खास प्लेयर नहीं है कि जिनको मैं आपको सजेस्ट करूँ कि ये प्लेयर्स को आपको लेना ही पड़ेगा। आ, ओके ओके पिक है तीनों ही यहाँ से। आ, बेंच की बात करो तो जिम्बाब्वे की बात करो तो यहाँ से ये तगड़ी प्लेयर्स है, ये बंदी आपको कभी भी चालीस पचास रन मार के दे सकती है। मुपा चिकवा और यहाँ से सी मुगेरी, ये दोनों ही आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनने वाले हैं। बैटिंग से बैटिंग की बात करूँ तो अगर जिम्बाब्वे पहले बैटिंग करती है तो यहाँ से ये तीनों ही प्लेयर्स को आप लेके जा सकते हो, क्योंकि इनका टॉप ऑर्डर के ऊपर हमको थोड़ा सा ज़्यादा फोकस देना है, क्योंकि आ, I think ये शायद बड़ा स्कोर कर सकती है, ऐसे जिम्बाब्वे पहले बैटिंग करेगी तो। बाकी ये जो प्लेयर्स है, ये प्लेयर्स के ऊपर ज़्यादा किसी की भी नज़र नहीं है, लेकिन आप देख सकते हो पिछली दस मैचेस के अंदर 254 रन मार के आ चुकी है, साथ में आठ विकेट निकाल चुकी है। तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले ऐसे Kelis Ndlovu left left arm orthodox गेंदबाज है, कभी भी आपको एक दो विकेट एक साथ में लेते हुए नजर आ सकते हैं। लेकिन ये जो उनके रिकॉर्ड्स है वो है डोमेस्टिक लेवल की टी टी ट्वेंटी की मैचेस के, तो आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक जरूर बन सकते हैं। इनका भी सिलेक्शन I think है बहुत ही कम है, लेकिन मैं इनको कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर भी लेके जा सकता हूँ। जे नकोमो, जिनको ज़्यादातर क्या पब्लिक कैप्टन या वाइस कैप्टनशिप करके आ सकती है, इक्कीस मैच के अंदर दो सौ अट्ठाईस रन है, करीबन तेईस की एवरेज से यहाँ से सोलह विकेट भी निकाले हुए। तो एज अ प्लेयर हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली, इवन मैं खुद इनको कैप्टन या वाइस कैप्टनशिप करके जा सकता हूँ। पी मुजाजी की बात करूँ तो ओके ओके पिक रहेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है, स्मॉल लीग के लिए काफ़ी रिस्की प्लेयर है। पी मरांगे की बात करूँ तो इनको अपनी टीम के अंदर जरूर शामिल कर सकते हो। चौबीस मैच के अंदर अभी तक इक्कीस विकेट निकाल चुकी है और करीबन सत्रह की एवरेज से यहाँ से एक सौ अठहत्तर रन भी कर चुके हैं। तो I think शायद अपनी टीम के अंदर ये प्लेयर रहनी चाहिए। बाकी बॉलर्स इनके सारे इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ये मुसागवे ने चौदह मैचेस के अंदर तेईस विकेट निकाले हुए, यहाँ से मिचल मऊंगवा ने यहाँ से दस मैच के अंदर सत्रह विकेट निकाले हैं। लेकिन ये है डोमेस्टिक के रिकॉर्ड्स और ये है इंटरनेशनल के रिकॉर्ड, तो ये थोड़ा सा फ़र्क आपको दिखेगा। बाकी बात करें यहाँ से फ्रांसिस चिपारवे, तो इन, इन्होंने भी डोमेस्टिक लेवल की मैचेस के अंदर छः मैच के अंदर सात विकेट निकाले हुए हैं। बाकी यहाँ से एन सिबांडा ने इंटरनेशनल मैच के अंदर अठारह मैचेस के अंदर इक्कीस विकेट निकाले हुए। तो अभी देखो ये दोनों प्लेयर्स हैं जिन्होंने परफॉर्मेंस दिया इंटरनेशनल मैचेस के अंदर, और ये दोनों प्लेयर्स ने दिया डोमेस्टिक लेवल के मैचेस के अंदर। तो जो भी इंपॉर्टेंट है यहाँ से मुसांगवे और यहाँ से सिबांडा, ये दोनों तो आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए, ये आपके लिए डिफरेंशियल पिक बन सकती है। मिचल मऊंगवा काफ़ी अच्छी पिक है। I think मैंने इनके रिकॉर्ड्स जो दिखे ना, उन्होंने दो बार पाँच विकेट निकाली हुई है, दो बार पाँच विकेट निकाले, एक बार तीन विकेट निकाले हुई है। तो बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देगी। अगर विकेट निकालेगी तो यहाँ से बंडल्स में विकेट निकालेगी, चार पाँच विकेट एक साथ में निकाल सकती है। तो मऊंगवा आपके लिए डिफरेंशियल पिक बन सकती है। इवन आप ग्रैंड लीग वगैरह में इनको कैप्टन या वाइस कैप्टनशिप के तौर पर भी ट्राई कर सकते हो एक आधी टीम के अंदर। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। आइए चलिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करूँ तो मैं यहाँ से एम मुपाचिकवा और यहाँ से के ग्रीन, देखो के ग्रीन है, यहाँ से नाम इनका विकेट कीपिंग सेक्शन में है, लेकिन यहाँ से बॉलिंग से तगड़ा परफॉर्मेंस दे सकती है, दो तीन विकेट एक साथ में निकाल सकती है। तो के ग्रीन हमारी टीम के अंदर रहेगी। काफ़ी कम सिलेक्शन है, मैंने पहले आपको बताया था कि काफ़ी कम सिलेक्शन है यहाँ से के ग्रीन का, लेकिन परफॉर्मेंस यहाँ से बॉलिंग से बैटिंग से दोनों ही से दे सकती है। बाकी मुपाचिकवा एक अच्छी ओपनर बल्लेबाज है। बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ से मैंने ए वन डेर मर्व, यहाँ से सी मुगेरी और यहाँ से एस सी है पू को मैंने लिया हुआ है। बाकी यहाँ से इनका सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा है मुसोंडो का, लेकिन रिकॉर्ड्स आप देख सकते हो, रिकॉर्ड के हिसाब से आप अपने टीम में कुछ चेंजेस करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ से जे नकोमो, यहाँ से पी मरांगे और यहाँ से के एनडी लो हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। बाकी बॉलिंग सेक्शन की बात करो तो यहाँ से डब्ल्यू मवाटाइल, यहाँ से ए मुसागवे और यहाँ से एम माउंगवा को मैंने लिया हुआ है। बाकी चेंजेस करना चाहो तो कुछ अपनी तरफ से कर सकते हो। मैं खुद यहाँ से सिबांडा के साथ जा सकता हूँ। सिबांडा के साथ जाना हो तो यहाँ से मुसागवे की जगह पर यहाँ से मुसागवे को मैं नहीं, नहीं छोड़ूंगा, यहाँ से माउंगा को छोड़ के यहाँ से मुसागवे और यहाँ से सिबांडा, ये कुछ हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। बाकी कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की बात करो तो मैंने कैप्टनशिप यहाँ से नकोमो को दिए और वाइस कैप्टनशिप यहाँ से एनडी लोगों को दिए है। ऑप्शंस क्या है? ऑप्शंस यहाँ से के ग्रीन है, इनको दे सकते हो, सिबांडा को दे सकते हो और यहाँ से डिफरेंस एरिया से ग्रैंड लेग वगैरह में इनको दे सकते हो। तो अभी के लिए कुछ इस तरह से टीम रहेगी, लेकिन याद रहे ये रहेगी आपकी डेमो टीम। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच कर दिया है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो आप टेलीग्राम में जाके सर्च भी कर सकते हो, FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना। यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को आप लाइक और शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। बाकी टीम तो आपकी आ जाएगी टेलीग्राम से और यूट्यूब से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।